नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आपका इस YouTube चैनल पर स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं पंचायती राज चुनाव राजस्थान में जो 2020 में प्रस्तावित है, इसको लेकर सोशल मीडिया पर कई तरह की भ्रामक खबरें फैल रही है कि 2020 का जो कार्यक्रम है वो घोषित किया गया है। और एक न्यूज़ काफ़ी समय से हमारे समक्ष आ रही है कि ये पंचायत राज चुनाव कार्यक्रम है वो घोषित हो गया है जनवरी की इन इन तिथियों में और तीन चरणों में ये चुनाव होने वाला है। तो जानिएंगे कि इसकी क्या सच्चाई है, वास्तव में ये न्यूज़ सही है या नहीं है, इसकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको दी जाएगी। तो चलिए देखते हैं वो न्यूज़ क्या है। तो ये है न्यूज़ जिसमें ये लिखा गया है कि पंचायत चुनाव 2020 की तारीखें घोषित, तीन चरणों में होंगे चुनाव। आगे लिखते हैं, प्रदेश में 33 जिला परिषदों के लिए जिला प्रमुख और 9000 से ज़्यादा पंचायतों के सरपंच के लिए चुनाव होने हैं। ये चुनाव तीन चरणों में होंगे। निर्वाचन आयोग द्वारा कार्यक्रम की घोषणा करते ही प्रदेश में आचार संहिता लागू हो गई है। राज्य के मुख्य निर्वाचन आयुक्त राम लुभाया ने पत्रकार को बताया कि प्रथम चरण का मतदान 16 जनवरी, द्वितीय का 22 जनवरी और तृतीय चरण का 30 जनवरी को होगा। उन्होंने बताया कि मतगणना 5 फरवरी को होगी, को जिला मुख्यालय पर होगी। पंच सरपंच चुनाव की प्रथम चरण 18 जनवरी, द्वितीय चरण 24 जनवरी और तृतीय चरण 1 फरवरी को होगा। और मतदान सुबह आठ बजे से लेकर पाँच बजे तक होंगे। इस बार जन मतगणना, इसके बाद मत मतगणना शुरू होगी। राम लुभाया ने बताया कि जिला प्रमुख और प्रधान के चुनाव सात फरवरी को होंगे, उप जिला प्रमुख और उप आठ फरवरी। मतलब इसमें ये दावा किया गया है कि 2020 के चुनाव कार्यक्रम है वो घोषित हो गए हैं और इसकी तिथि इस प्रकार से है। तो इसमें ये जो न्यूज़ है ये दरअसल 2014 की न्यूज़ है, जब 2014 में 2014 लास्ट की है और 15 में जो चुनाव हुए थे उनकी है और इसको एडिट किया गया है 2020 की जगह, क्योंकि ये बिल्कुल भी सच नहीं है। और अभी तक निर्वाचन आयोग के द्वारा इस प्रकार की कोई भी अधिसूचना जारी नहीं की गई है कि इन इन तारीखों को पंचायत राज चुनाव होने वाले हैं। तो ये सोशल मीडिया का दुरुपयोग करते हुए किसी ने इसको एडिट किया गया है, तो ये बिल्कुल भी सच नहीं है। तो ये एक झूठी न्यूज़ है जो सोशल मीडिया पर फैल रही है। इसी प्रकार से जब भी किसी प्रकार से अगर कोई सूचना आ जाती है तो अखबारों और न्यूज़ के माध्यम से आपको मिल जाएगी। धन्यवाद।